आप देख रहे हैं saugandh TV, सौगंध वतन की।
देखिए, हम लोग अपने बुढ़ापे की लाठी के लिए रास्ता ढूंढ रहे हैं, वो रास्ता दिल्ली से ही जाएगा। इस देश के अर्धसैनिक बल देश की सुरक्षा कर रहे हैं, वो देश के लिए काम नहीं कर रहे, उनको pension क्यों नहीं दी जा रही है? नहीं, हम तो कह रहे काम कर रहे हैं, हमारा भी एक काम कर दें, पुरानी pension बहाल कर दें, हम भी कह रहे हैं। घर का आदमी भूखा है, घर का आदमी असुरक्षित है और बाहर के आदमी को हम मलाई खिलाएं, ये न संस्कार है, न सभ्यता है, न नियम है, न कायदा है। हाँ, ये बात सही है, राजनीतिक दलों की मजबूरी है, कर्मचारी यूनियन की मजबूरी नहीं है। यहाँ आदमी अपना किराया लगा के, अपना पैसा लगा के, अपना नाश्ता करके यहाँ आया है।
नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका saugandh TV देख रहे हैं आप। और अगर ये कहा जाता है, क्योंकि सोशल मीडिया का ज़माना है, तो ये कहा जाता है कि अगर आपने वायरल होना है, अगर आपने सुर्खियों में आना है, तो कुछ विवादित बयान दे दीजिए या किसी के कोई भड़काऊ बयान दे दीजिए, ऐसा बयान दे दीजिए कि वो वायरल हो जाएंगे, चाहे वो कोई भी हो। क्योंकि पिछले दिनों सीमा हैदर हैं, हमारे बाबा बागेश्वर हैं, उसके अलावा तमाम और भी बहुत सारे तमाम नेताओं के नाम भी हैं, लेकिन ओपीएस के अगर बात करें तो Vijay Kumar Bandhu जी भी हैं, कम नहीं है। सभी कर्मचारियों को भड़का दिया भैया pension बहाली के लिए। क्या मतलब, क्या सोच के आग, आगे बढ़े हैं?
देखिए, हम लोग अपने बुढ़ापे की लाठी के लिए रास्ता ढूंढ रहे हैं, वो रास्ता दिल्ली से ही जाएगा, इसीलिए एक अक्टूबर को हम लोग दिल्ली आ रहे हैं और सबसे आह्वान कर रहे हैं कि सारे लोग आइए, दिल्ली आइए, अपने हक की बात उठाइए। और माननीय प्रधानमंत्री जी तो हमारे उत्तर प्रदेश में राम मंदिर आंदोलन करने गए थे, मंदिर बनाने, और हम अपने बुढ़ापे की लाठी के लिए दिल्ली आ रहे हैं, तो क्या दिक्कत है उसमें?
आप ये नहीं देख रहे हैं, प्रधानमंत्री जी खुद बूढ़े हो रहे हैं, बुढ़ापे में इतना काम कर रहे हैं, अठारह अठारह घंटे काम करते हैं, आप जो है उस चीज।
देखिए, अठारह घंटे काम करते हैं, वो नहीं करते हैं, उनका विषय है। उस अठारह घंटे में हमको क्या मिल रहा है, मैं ये जानना चाहता हूँ। इसीलिए अठारह घंटे करें या सोलह घंटे, हम तो कहते हैं दस घंटे करो, पुरानी pension बहाल कर दें।
ये कहा जाता है देश, ये कहा जाता है विजय जी देश बड़ा, देश के लिए काम कर रहे हैं, जी ट्वेंटी ला दिया।
बहुत अच्छी बात आपने सवाल उठाया। इस देश के अर्धसैनिक बल देश की सुरक्षा कर रहे हैं, वो देश के लिए काम नहीं कर रहे, उनको pension क्यों नहीं दी जा रही है? मैं देश ही सवाल उठा रहा हूँ। क्या अर्धसैनिक बलों को pension ना देना ये देशभक्ति है?
विजय जी जो दिखता है वो बिकता है।
नहीं, बिकता है
विदेशी मेहमान आए थे, सबको दिखाया है ना, बताइए कि कुत्तों को भर भर के जो है साइड कर दिया, जितने बैगर्स थे सबको साइड कर दिया, कितना काम कर रहे हैं मोदी।
नहीं, हम तो कह रहे काम कर रहे हैं, हमारा भी एक काम कर दें, पुरानी pension बहाल कर दें, हम भी कह रहे हैं।
बस खाली pension के लिए सारे कर्मचारियों को भड़का दिया।
नहीं, भड़का नहीं रहे, जागरूक कर रहे हैं।
अरे देश जो है अभी आप ये देखिए ना, ये देखिए कि देश के ऊपर इस वक्त कर्जा कितना,
जागरूकता और भड़काने में फर्क है। और तब भी इकतालीस सौ करोड़ भोजन कराने में चले गए।
तो आप मतलब इस चीज को बुराई मान रहे हैं कि जी ट्वेंटी जो है वो गलत है, देश के लिए नहीं होना चाहिए था, गौरव की बात थी।
अगर घर का, घर का आदमी भूखा है, घर का आदमी असुरक्षित है और बाहर के आदमी को हम मलाई खिलाएं, ये न संस्कार है, न सभ्यता है, न नियम है, न कायदा है।
हमारे वैसे एक बात कहे, कहेंगे कि एक बुजुर्ग थे, हमारे भी बुजुर्ग, वो ये कहते हैं कि खुद जो है नमक से खा लो लेकिन बाहर डकार जो है वो घी वाला मारना भैया, क्योंकि बाहर से जो बात फैलती है वो ज़्यादा वो होती है। देश को अगर मजबूत करना है तो विदेशी मेहमानों को तो सम्मान जरूरी था ना।
माँ हमारा दवा के लिए मर रही हो और हम पिज्जा खा रहे हैं, ये कौन सा संस्कार है, ये कौन सा अर्थनीति है, मैं पूछना चाहता हूँ।
जी ट्वेंटी के लिए आपने सवाल उठा दिया, लगातार मोदी की नीतियों के लिए आप जो है वो सवाल उठा रहे हैं, मतलब विवादित बयान दे रहे हैं, सुर्खियों में आना चाहते हैं। कल को कोई अपनी पार्टी वार्टी बना के चुनाव लड़ने का विचार तो नहीं है?
अनपढ़ लोग अगर लड़ सकते हैं तो पढ़े लिखे लड़ने में क्या दिक्कत है?
ऐसा मत बोलिए, क्योंकि अगर कोई ये बोलेगा पढ़े लिखे तो उनकी नौकरियां चली जाती हैं।
नौकरियां वैसे भी बहुतों गई है और आने वाले जिस नीति सरकार की वो और चली जाएगी, तो आवाज़ आज बोलना पड़ेगा, उठाना पड़ेगा। इसीलिए आवाज़ उठा रहे हैं कि कम से कम आज आवाज़ उठवा लो, जवानी में उड़ा लो तो बुढ़ापे में सहारा बन जाएगा।
तो चौबीस में कौन? अंदर की बात बता दीजिए।
चौबीस से जो पुरानी pension देगा वो
हाँ, आपको क्या लगता है कौन दे? किसानों को भी एक लॉलीपॉप मिला था एक साल के बाद।
लालीपाप उनको मिला है। ये दुर्भाग्यपूर्ण है कि आज राजनेताओं के इकबाल खत्म हो गए हैं, ये पूरी राजनीति व्यवस्था के लिए दुर्भाग्यपूर्ण। और जिनका प्रधानमंत्री मुख्यमंत्री इकबाल करें और फूर पूरा न करें, ये राजनीति के लिए पूरे देश के लिए खतरनाक है। इससे ज़्यादा झूठ और क्या हो सकता है कि प्रधानमंत्री बोले मुख्यमंत्री बोले ना करें, ये तो सबसे बड़ा झूठ है, देश के हिसाब झूठ है। जो वादा किया उसको पूरा करना चाहिए।
आपके हिसाब से, आपके हिसाब से जो एक अक्टूबर का आपने जो उद्घोष कर दिया है कि इतने लोग आएंगे, लाखों में लोग आएंगे, आएंगे?
हाँ बिल्कुल आएंगे, बिल्कुल आएंगे। पूरे देश से लोग निकल चुके हैं और निकलेंगे और दिल्ली पहुंचेंगे। और मैं आपसे कहता हूं कि आप तो सुबह वहां पर पाँच बजे आ जाइएगा, एक तारीख को पाँच बजे रामलीला भरा दिखाई पड़ेगा,
आप ये कह रहे हैं कि पाँच बजे वहां पे इतनी भीड़ होगी?
इतनी भीड़ होगी।
किराए की भीड़ बहुत मंगवाई जाती है, नेता लोगों को देखा है हमने मंगवाते हुए।
हाँ ये बात सही है, राजनीतिक दलों की मजबूरी है, कर्मचारी यूनियन की मजबूरी नहीं है। यहाँ आदमी अपना किराया लगा के, अपना पैसा लगा के, अपना नाश्ता करके यहाँ आया है, हमको नहीं कराना है।
तो क्या लगता है
यहाँ भी इतनी देर बैठी थी, किसी ने खाना दिया क्या? सब अपना जाएंगे खाएंगे, ये तो अपने हक के लिए लड़ने आए हैं, यहाँ किराए पर नहीं है कोई। सब अपने किराए से आएंगे और अपने किराए से जाएंगे, अपने हक के लिए लड़ेंगे।
अपने हक के लिए लड़ेंगे। तो क्या लगता है कि वो एक अक्टूबर के बाद जो है वो सिर्फ एक झांकी होगी या उसके बाद भी कुछ बाकी?
नहीं, एक अक्टूबर तो इस देश में शिक्षकों कर्मचारियों के इतिहास में सबसे बड़ी रैली होगी, सबसे बड़ा रेला होगा। सरकार सुन लेती है तो हम सरकार का भी स्वागत करेंगे, नहीं सुनती है तो लौट लौट के अपने घरों में लोग जाएंगे और फिर वोट फॉर ओपीएस चलेगा।
कितना फर्क पड़ जाएगा, कितने वोट गिर जाएंगे अगर?
हिमाचल हिमाचल के मुख्यमंत्री ने यही बात कहा था, कितने हैं कर्मचारी, क्या कर लेंगे कर्मचारी, और आज उन्हीं की बदौलत भूतपूर्व हो गए।
हाँ, हिमाचल में तो जो है हर पाँच साल बाद में बदलती है, इतिहास है।
ये इतिहास है पाँच साल का, लेकिन इतिहास बनाने का काम ओपीएस वालों ने किया। और मैं नहीं कह रहा हूँ, ये वहाँ के मुख्यमंत्री जब हारे तो आप ही चैनल के लोगों ने पूछा कि आपके हार का सबसे बड़ा कारण है, पहली बार सत्तर साल के इतिहास में कोई मुख्यमंत्री जाति का नाम नहीं लिया, धर्म का नाम नहीं लिया, क्षेत्र का नाम नहीं लिया, कहा ओपीएस वालों ने हरा दिया।
हम्म, बहुत बहुत धन्यवाद। तो देखिए हमारे साथ विजय बंधु जी जो है वो जुड़े हुए थे, लगातार तमाम बातों के ऊपर जो है वो हमने बात करी, pension बहाली की बात, क्योंकि हमने लगातार आपको दिखाया है कुछ सैनिक भी लगातार धरना प्रदर्शन भी कर रहे थे, कई महीनों से कर रहे हैं, लेकिन सुनवाई अभी तक नहीं हुई भैया। किसान जो हैं वो एक साल बैठे रहे, कई किसानों ने जो है अपनी जान भी गंवाई, लेकिन सरकार के कान पे जूं तक नहीं रह जी। अब देखना ये है कि ओपीएस जो है वो क्या कमाल दिखा पाते हैं। बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए saugandh tv.
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।